Hey guys, I am Sapna Patni. Welcome to my channel Shiksha House. आप सभी का स्वागत है दोस्तों इस चैनल पे। आज हम 3 फरवरी का करंट अफेयर पढ़ेंगे, तो आप मेरे साथ बने रहें। कोई नया है इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे, बाकी जीके जीएस रिलेटेड वीडियोस के लिए जो आती रहती हैं। तो चलिए दोस्तों आज का करंट अफेयर स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है हमारा, विश्व आर्द्र भूमि दिवस यानी वर्ल्ड वेटलैंड्स डे पूरे विश्व में कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, 2 फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड्स डे मनाया जाता है। और इस बार की 2021 की इसकी थीम वेटलैंड्स एंड वाटर है और इसको पहली बार सेलिब्रेट किया गया था 1997 में। और वेटलैंड्स डे की बात करें तो ये वेटलैंड्स कन्वेंशन के स्वीकृति की तारीख को चिन्हित करने के लिए दिन मनाया जाता है। और 2 फरवरी 1971 को रामसर सम्मेलन पर हस्ताक्षर हुए थे रामसर ईरान में। और हमारे इंडिया में करेंटली 42 रामसर साइट्स हैं जो कि एशिया में मैक्सिमम है। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में किस राज्य में मो जंगल और know your forest land mobile app launch किया गया है? तो कौन सी स्टेट ने लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा option C Odisha. Odisha state ने मो जंगल और know your forest land mobile app launch किया है। तो इसमें ओडिशा भारत में सबसे बड़े वन क्षेत्र के बीच 5 राज्यों में से एक है और इसने लॉन्च किया है अपना मो जंगल और know your forest land, means अपने फॉरेस्ट लैंड के बारे में जानने के लिए जो भी उड़ीसा में है। और इसमें हमने फॉरेस्ट के रिगार्डिंग बात की है तो जो लास्ट हमारा फॉरेस्ट रिपोर्ट आया है 2019 का, उसके बारे में भी जान लेते हैं, जो कि बड़े वन क्षेत्र के बीच में 5 राज्यों में से उड़ीसा एक नंबर है आता है। और पहले नंबर पे जो आता है वन क्षेत्रों में मध्य प्रदेश आता है, दूसरा अरुणाचल प्रदेश, तीसरा छत्तीसगढ़, चौथा उड़ीसा आता है और लास्ट आता है पांचवा हमारा महाराष्ट्र आता है। तो ये भी याद रखिएगा फॉरेस्ट रिपोर्ट 2019 के जो सीरीज में आ रहे हैं नंबर। अगले प्रश्न पे बढ़े तो गुएन फू ट्रोंग को 2021 में लगातार तीसरी बार किस देश के प्रमुख के रूप में चुना गया है? तो किसको री-इलेक्टेड किया गया है थर्ड कॉन्जिक्यूटिव टर्म 2021 में? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, वियतनाम में गुएन फू ट्रोंग को 2021 में लगातार तीसरी बार प्रमुख चुना गया है। वियतनाम की बात कर रहे हैं तो इसके रिगार्डिंग फैक्ट भी जान लेते हैं। वियतनाम की कैपिटल हनोई, यहाँ की करेंसी वियतनामी डोंग है और यहाँ के prime minister Nguyen Xuan Phuc हैं और जनरल सेक्रेटरी कहें और प्रेसिडेंट हमारे जो अभी चुने गए हैं 3 कॉन्जिक्यूटिव टर्म में लगातार गुएन फू ट्रोंग हैं।
अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में निम्नलिखित में से किस बैंक ने 1 फरवरी 2021 से गैर ईएमवी एटीएम से पैसे निकालने पर रोक लगा दी है? तो किस बैंक ने नॉन ईएमवी एटीएम से पैसे निकालने पर प्रतिबंध लगा दिया है 1 फरवरी 2021 से? तो इसका राइट आंसर होगा option A PNB. Punjab National Bank ने प्रतिबंध लगा दिया है नॉन ईएमवी एटीएम से। तो नॉन ईएमवी की हम बात कर रहे हैं तो यह आपके मैग्नेटिक स्ट्राइप कार्ड्स होते हैं जो कि अब 1 फरवरी 2021 से पीएनबी एटीएम से आप पैसे नहीं निकाल सकते हैं। पंजाब नेशनल बैंक की बात कर रहे हैं तो इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली और इसको फाउंड किया गया था 19 मई 1894 लाहौर पाकिस्तान में। फाउंडर्स रहे थे इसके लाला लाजपत राय और दयाल सिंह मजीठिया और इसके सीईओ हैं अभी के एस एस मल्लिकार्जुना राव। तो ये जो मैं आपको साथ साथ स्टैटिक पार्ट भी बता रही हूँ तो इसको भी याद करते रहिएगा। अपने अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, ऑक्सफोर्ड ने निम्नलिखित में से किस शब्द को वर्ष 2020 का हिंदी शब्द चुना है? तो किस शब्द को वर्ड ऑफ द ईयर 2020 चुना गया है ऑक्सफोर्ड के द्वारा? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी आत्मनिर्भरता। आत्मनिर्भरता ऑक्सफोर्ड के द्वारा Hindi word of the year 2020 चुना गया है। और हम कुछ और अलग डिक्शनरी की बात कर लेते हैं जिसपे 2020 में अलग-अलग वर्ड चुने गए हैं। सबसे पहला बात करें कैम्ब्रिज डिक्शनरी का, जो कि क्वारंटाइन चुना गया है। मैरियम वेबस्टर का महामारी पेंडेमिक चुना गया है। और डिक्शनरी डॉट कॉम की बात करें तो वर्ड 2020 चुना गया है पेंडेमिक महामारी, और कॉलिन डिक्शनरी के द्वारा लॉकडाउन वर्ड चुना गया है। तो ये भी अलग-अलग जो डिक्शनरीज हैं उसके रिगार्डिंग कौन सा वर्ड चुना गया है 2020 से रिलेटेड, तो ये भी क्वेश्चन बन सकता है, इसको भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में किस देश ने अपने भौगोलिक संकेतिक अधिनियम 2020 के तहत बासमती चावल के लिए भौगोलिक संकेत जीआई टैग प्राप्त किया है? तो किस कंट्री ने GI tag for basmati rice प्राप्त किया है ज्योग्राफिकल इंडिकेटर्स एक्ट 2020 के तहत? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी पाकिस्तान। पाकिस्तान ने ज्योग्राफिकल इंडिकेटर्स एक्ट 2020 के तहत जीआई टैग प्राप्त किया है बासमती राइस के लिए। जीआई टैग की बात करें तो यह किसी विशेष क्षेत्र, राज्य, देश के उत्पाद निर्माता या फिर कहें व्यवसायियों के समूह को अच्छी गुणवत्ता के कृषि, औद्योगिक, प्राकृतिक वस्तुओं को बनाने के लिए दिया जाता है। तो ये आपका जीआई टैग है जो दिया जाता है अलग-अलग क्षेत्रों में। अगला प्रश्न है हमारा, शिवालिक पहाड़ी के वृक्षों के संरक्षण के लिए भारत के किस शहर में शिवालय आर्बोरेटम नाम के पहले प्रकार के वनस्पति उद्यान का उद्घाटन किया गया है?
पहाड़ पर जो वृक्ष होते हैं उनका संरक्षण करने के लिए आर्बोरेटम नाम का अपनी तरीके का पहला गार्डन ये कहाँ पर खोला गया है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए नैनीताल। नैनीताल में शिवालिक पहाड़ी के वृक्षों के संरक्षण के लिए ये आर्बोरेटम नाम का उद्यान खोला गया है। और ये बात कर लें एक्स्ट्रा, और उत्तराखंड में ही भारत का पहला लाइकन पार्क भी खोला गया है और उत्तराखंड में ही भारत का पहला पॉलिनेटर पार्क खोला गया है और उत्तराखंड में ही भारत का पहला मॉस पार्क भी खोला गया है। और इसी के साथ साथ हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र और ग्रीन रामायण पार्क ये सब यहाँ पे खोले गए हैं, उत्तराखंड में ही ये सब हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको जो बताई ये भी याद रखिएगा। और यह हिमालय की शिवालिक श्रेणी में पाई जाने वाली वृक्षों की 2010 प्रजातियों को संरक्षित करने के लिए यह शिवालिक आर्बोरेटम पार्क खोला गया है, तो याद रखिएगा। अगले प्रश्न पे बढ़े तो हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस भारतीय अमेरिकी को नासा का कार्यवाहक चीफ ऑफ स्टाफ नियुक्त किया गया है? तो किसको अपॉइंट किया गया है acting chief of staff NASA का? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी भाव्या लाल को। भाव्या लाल को acting chief of staff NASA का नियुक्त किया गया है। हम यहाँ पे बात करें तो यह 2005 से 2020 तक इंस्टीट्यूट फॉर डिफेंस एनालिसिस में शोध कर्मचारियों के सदस्य के रूप में कार्य किया इन्होंने। और IAA international academy of astronauts की बात करें तो इन्होंने यहाँ पे सदस्य भी चुना गया था जो कि अंतरिक्ष क्षेत्रों में योगदानों के लिए ये इन्होंने काम किया है। आईएए की बात करें जो कि हमारा इंटरनेशनल एकेडमी ऑफ एस्ट्रोनॉटिक्स है, जो कि फाउंड किया गया था 16 अगस्त 1960 और यहाँ का हेडक्वार्टर, इसका मुख्यालय है पेरिस में। प्रेसिडेंट की बात करें तो इसमें डॉक्टर पीटर जानकोविट्स हैं। हमने यहाँ पे नासा की बात की तो इसके बारे में भी डिटेल जान लेते हैं। इसका फॉर्मेशन 29 जुलाई 1958 को हुआ और इसका मुख्यालय हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी यूएसए में है। तो ये भी चीज़ें याद रखिएगा, इसके साथ साथ जो मैंने और अदर चीज़ें बताई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस भारतीय क्रिकेटर को ICC men's player of the month जो कि जनवरी के लिए है नामांकित किया गया है? तो किस प्लेयर को नॉमिनेट किया गया है ICC men's player of the month? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी ऋषभ पंत। ऋषभ पंत हैं जो कि इंडियन क्रिकेटर है, उनको नॉमिनेट किया गया है ICC men's player of the month. हम यहाँ पे आईसीसी की बात कर रहे हैं तो इससे रिलेटेड डिटेल भी जान लेते हैं। इसका मुख्यालय की बात करें तो दुबई यूएई संयुक्त अरब अमीरात में है और इसके सीईओ मनु सोनी हैं। चेयरपर्सन अध्यक्ष की बात करें तो ग्रेग बार्कले हैं जो कि न्यूजीलैंड से हैं। तो ये आईसीसी से रिलेटेड हमने चीज़ें डिटेल जान ली है। तो ये भी याद रखिएगा कि आईसीसी का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दुबई। सीईओ हमारे इंडियन मनु सोनी हैं, चेयरपर्सन ग्रेग बार्कले जो कि न्यूजीलैंड से हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पहली एशियाई ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप में किस देश ने सबसे ज़्यादा पदक जीते हैं? तो किसने सबसे ज़्यादा मेडल जीते हैं first Asian online shooting championship में? तो इसका करेक्ट आंसर होगा भारत। इंडिया ने सबसे ज़्यादा मेडल जीते हैं फर्स्ट एशियाई ऑनलाइन शूटिंग चैंपियनशिप में और इसको ऑर्गेनाइज कराया गया था कुवैत शूटिंग फेडरेशन के द्वारा। इसमें जो कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया था, 22 एशियन कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया था और 274 शूटर्स ने। भारत की बात करें तो भारत की ओर से सौरभ चौधरी ने पुरुष 10 मीटर एयर पिस्टल, दिव्यांश सिंह पवार ने पुरुष 10 मीटर एयर राइफल में और काइनन चेनाई ने पुरुष ट्रैप और राजेश्वरी कुमारी ने महिला ट्रैप में गोल्ड मेडल जीते हैं। तो ये भी याद रखिएगा कि किस किस ने क्या मेडल जीता है और किस में मेडल जीता है, ठीक है। तो 274 शूटर्स ने पार्टिसिपेट किया था 22 एशियन कंट्रीज के। अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में किसके द्वारा वर्ष 2020 को worst year on record record को सबसे खराब वर्ष घोषित किया गया है? तो किसके द्वारा किया गया है? ऑप्शन डी यूएनडब्ल्यूटीओ के द्वारा। तो हम इसका फुल फॉर्म जाने तो United Nation World Tourism Organisation है, जो कि संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन के द्वारा 2020 ईयर को वर्स्ट ईयर ऑन रिकॉर्ड घोषित किया गया है। और इसमें हम बात कर लेते हैं एक और फैक्ट की, जो कि प्रतिवर्ष विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है, तो ये भी इससे रिलेटेड आपको पता होना चाहिए। 27 दिसंबर को हर वर्ष विश्व पर्यटन दिवस को मनाया जाता है। लास्ट प्रश्न है हमारा, स्प्रिंटर आंद्रे डी ग्रासे ने रेस विद मी पुस्तक लिखी है, यह किस देश से हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी कनाडा। यह कनाडा से बिलोंग करते हैं और इस बुक को जुलाई 2021 में रिलीज किया जाएगा और यह ओलंपिक में 3 पदक जीतने वाले पहले कनाडाई धावक हैं। तो ये रहे हमारे आज के 3 फरवरी के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.